हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही फिलोसफिकल थॉट्स को डिस्कस करने जा रहा हूँ। और ये जो फिलोसफिकल थॉट्स है वो Taoism Philosophy से ली गई है, है ना। Taoism Philosophy से रिलेटेड कुछ लाइनों को यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा और उसे इंटरप्रेट करूँगा। और ये जो इंटरप्रिटेशन होगा वो मेरा पर्सनल इंटरप्रिटेशन होगा। कई लोग दूसरे तरीके से भी इसे इंटरप्रिटेट इंटरप्रेट कर सकते हैं विदाउट डिसरिस्पेक्टिंग अदर्स इंटरप्रिटेशन। मैं यहाँ पे आपके साथ इसका इंटरप्रिटेशन करूँगा। Taoism philosophy Chinese saint Lao Tzu या जिसे लाओजी भी कहा जाता है, उनके द्वारा दिया गया था। वो एक चाइनीज़ सेंट थे और उन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था Tao Te Ching. Tao Te Ching. यहाँ पे ताओ का मतलब होता है the the absolute principle underlying the universe, यानी uh, वह प्रिंसिपल, वह नियम जिसके द्वारा ये ब्रह्मांड चल रहा है, जिसके पीछे uh, इस ब्रह्मांड के पीछे जो नियम है उसी को बोला जा रहा है ताओ, है ना। और इसे आप नेचर भी बोल सकते हैं या गॉड भी बोल सकते हैं, है ना। जो इस इस ब्रह्मांड को चलाने के पीछे जो शक्ति है, जो प्रिंसिपल है, जो रूल है, जो नियम है, उसे ही ताओ बोला जा रहा है। और इस बुक का नाम क्या था? ताओ ते चिंग। उसी की कुछ लाइनें यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और इसे आपके साथ इंटरप्रेट करूँगा। तो फर्स्ट लाइन है, the Tao that can be told is not the eternal Tao. इसका मतलब है वैसा प्रिंसिपल जो इस ब्रह्मांड को चला रहा है, है ना, जो वैसी शक्ति जो इस ब्रह्मांड के पीछे है, जो हमारे पीछे, आपके पीछे जो जो नेचर है, उसे डिफाइन नहीं किया जा सकता है, है ना, क्योंकि वो इटर्नल है, वो शाश्वत है, वो सदैव रहने वाला है, है ना। उसे हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं, है ना, क्योंकि वो लिमिटलेस है, वो इनफाइनाइट है। सेकेंड लाइन है, the name that can be named is not the eternal name, यानी जिस नाम को नामकरण किया जाए, जिस शक्ति को नामकरण कर दिया जाए, वो इटर्नल नहीं हो सकता, वो शाश्वत नहीं हो सकता है, वो सदैव नहीं रह सकता है। इसके पीछे लॉजिक क्या है? अगर किसी चीज़ को आपने नाम दे दिया, यानी उस चीज़ को उस पार्टिकुलर थिंग से आपने जोड़ दिया, है ना, और अगर आपने किसी चीज़ को पार्टिकुलर चीज़ से जोड़ा तो वो कभी भी लिमिटलेस नहीं होगा, वो कभी भी इनफाइनाइट नहीं होगा, वो उसका अंत निश्चित है, है ना, वो उसकी लिमिट वहीं पे डिसाइड हो गई।
तो इससे हम क्या सीख सकते हैं? इन लाइनों से हम ये सीख सकते हैं कि एक तो एक इंटरप्रिटेशन ये हो सकता है कि जो गॉड है वो इनफाइनाइट है, वो लिमिटलेस है, है ना, वो शाश्वत है, उसे हम कोई नाम नहीं दे सकते, उस, उसके बारे में हम कोई आ, उसे, उसे डिस्क्राइब नहीं कर सकते, उसको आ, उसे अपने शब्दों में डिस्क्राइब करना मुश्किल है। दूसरा, हम अपने आप को यानी आत्मा के बारे में भी बोला जा सकता है कि आत्मा जो है वो शाश्वत है, है ना। अगर अपने आ, आप अपने आत्मा आ, से जुड़ कर रहना है, यानी आपको शाश्वत बनना पड़ेगा, इटर्नल बनना पड़ेगा, यानी आपको किसी चीज़ से अटैच नहीं होना है, आपको किसी चीज़ से अटैच होकर, है ना, उसका पर्टिकुलर नाम देकर अपने आप को लिमिट नहीं करना है। अपने अंदर की जो इनफाइनाइट पॉसिबिलिटी है, जो क्षमताएं हैं, जो कैपेसिटी है आपकी, उसको पहचानना है, है ना, उसको उजागर करना है और मैनिफेस्टेशन पे ध्यान नहीं देना है, यानी एक्सप्रेशन पे ध्यान नहीं देना है, है ना, वो उसको फील करना है, उसके रियलिटी को आपको फील करना है। नेक्स्ट लाइन है the unnameable is the eternally real, है ना, the unnameable is the eternally real, यानी जिसका नाम नहीं, नामकरण नहीं किया गया, गया हो, जिसको नाम नहीं दिया गया हो, वही शाश्वत सत्य है, है ना। जिसकी लिमिट डिसाइड नहीं की गई हो वही एक शाश्वत सत्य है। मतलब जैसे, जैसे ही आपने किसी चीज़ को नाम दे दिया, यानी उस चीज़ को आपने लिमिट कर दिया, उसको किसी चीज़ से आपने जोड़ दिया, यानी दूसरा जो उसका पक्ष हो सकता था, जो उसका डायमेंशन हो सकता था, उसके पास पॉसिबिलिटी को आपने ख़त्म कर दिया। तो अपने आप को कोई नाम नहीं देना है आपको, अपने, अपनी आत्मा को कोई नाम नहीं देना है। इसका मतलब आपको किसी चीज़ से अटैच नहीं होना है, है ना। आपके अंदर जो असीम क्षमताएं हैं तभी आप उसको रियलाइज कर पाएंगे, ठीक है। Naming is the origin of all particular things, यानी जितनी भी पार्टिकुलर थिंग्स है, पार्टिकुलर मतलब कोई खास चीज़, वो नाम से ही स्टार्ट होती है। जैसे ही आप नाम देते हैं किसी को तो वो पार्टिकुलर हो जाता है, है ना। लेकिन आपको पार्टिकुलर नहीं बनना है, है ना, इनफाइनाइट बनना है। और वो आप तभी बन सकते हैं जब आप आ, आ, अपनी आत्मा से जुड़े, और क्योंकि आत्मा इनफाइनाइट होती है, है ना, और आप में भी वही क्षमता है जो यूनिवर्स में क्षमता है, क्योंकि आप भी यूनिवर्स का ही एक कंपोनेंट है। जैसे एक गाड़ी का कोई भी कंपोनेंट होता है, पार्ट्स होता है, वो उसी आ, के अनुसार चलता है, उससे वो अटैच होता है। जब तक वो अटैच है तब तक वो उसी के अनुसार चलता है, है ना, उसी के हिसाब से रन करता है। तो अपने आप को यूनिवर्स से जोड़ना है, और यूनिवर्स से जोड़ने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप मेडिटेशन करें, अंदर लुक इनवर्ड, अपने अंदर झांकें, है ना, अंदर की चीज़ों को देखें, है ना, अंदर अपने आप को, अपनी आत्मा को महसूस करें, उसको रीड करें, उसको रियलाइज करें।
Free from desire you realise the mystery. और ये जो रहस्य है, है ना, ये जो यूनिवर्स चल रहा है, इतनी बड़ी चीज़ें, इतनी बड़ी घटनाएँ हो, हो रही हैं, जो इसके पीछे जो रहस्य है उसको आप तभी समझेंगे जब आप अपने डिज़ायर से फ्री हो जाएंगे। यानी जब तक आ, आ, आप अपने डिज़ायर के साथ जुड़े हुए हैं तब तक आप उस मिस्ट्री को नहीं समझ पाएंगे, उस रहस्य को नहीं जान पाएंगे जो ये हो रहा है। तो शांत रहकर, है ना, उस रहस्य को समझना है, है ना, और डिज़ायर बिना किसी से अटैच हुए अपने काम को करना है। यही Taoism Philosophy है। और आ, अगर बुद्धिज़्म philosophy को हम देखें तो बुद्धिज़्म ने भी यही कहा है कि desire is the cause of all sorrow, है ना, सारी दुखों का जो जड़ है वो डिज़ायर है। हम अगर इस डिज़ायर को ख़त्म करते हैं, अगर इस डिज़ायर से फ्री होते हैं, तब हम उस रहस्य को, इस, आ, उस मिस्ट्री को समझ पाएंगे, आ, जिस जो रहस्य है ब्रह्मांड के पीछे का। क्यों? क्योंकि जब हम डिज़ायर से डिटैच होंगे तब हम यूनिवर्स से अटैच होंगे। जब हम किसी चीज़ से अटैच होते हैं तब हम उसके रहस्य को समझ पाते हैं कि वह कैसे रन कर रहा है। Caught in desire you see only the manifestation. जब, जब तक आप उस डिज़ायर से, उस, आ, उस इच्छा से बंधे हुए हैं तब सिर्फ आप उस एक्सप्रेशन को देखते हैं जो हैपनिंग हो रहा है, जो घटनाएं हो रही हैं, सिर्फ आप उस घटना को देखते हैं, उसके पीछे के रहस्य को नहीं समझ पाते। तो if you have to just, uh, realise the mystery behind, uh, the manifestation, then you have to, uh, free yourself from the desire. Okay, next one is it mist, uh, it mystery and manifestation arise from the same source, है ना। जो रहस्य है और जो मैनिफेस्टेशन है यानी जो एक्सप्रेशन है, वो दोनों एक ही सोर्स से, एक ही स्रोत से जन्म लिए हैं। और दोनों का स्रोत क्या है? The source is called darkness. ये दोनों का सोर्स है डार्कनेस, वो अंधेरा। ठीक है, आ, इसे बिग बैंग थ्योरी के द्वारा भी प्रूफ किया गया है कि, आ, we are originating, the whole universe is originating from a point, a single source, a point source, है ना। And all the lights, that is all the stars are originating from that point, है ना। And when the star dies, it, it, uh, just, uh, uh, it just, uh, uh, ये, uh, जब स्टार मरेगा तो उसी पॉइंट में, उसी डार्कनेस में वो विलीन हो जाता है, जिसे ब्लैक होल की थ्योरी ने प्रूफ किया है, है ना। तो एक डार्कनेस से निकला और वो डार्कनेस में ही समाएगा। तो सारी चीज़ों का सोर्स क्या है? डार्कनेस, वो अंधेरा, है ना। चाहे वो, आ, मैनिफेस्टेशन हो, चाहे वो मिस्ट्री हो, चाहे वो उसका एक्सप्रेशन हो या उसके पीछे का रहस्य हो, ठीक है। तो डार्कनेस विद इन डार्कनेस, इस डार्कनेस को समझने के लिए you have to just look inward. आप, आप अपने अंदर आपको उसको देखना होगा, है ना। You have, uh, when you, you want to realise that mystery, then you have to look inward. अपने अंदर देखना होगा, उस डार्कनेस को समझना होगा, है ना। और उसके लिए आपको क्या करना है? मेडिटेशन करना है, शांत रहकर उन सारी चीज़ों को फील करना है, यूनिवर्स के साथ जुड़ना है।
The and this darkness is gateway to all understanding, है ना। चाहे वो आप बुद्धिज़्म में भी देखें, बुद्धिज़्म में भी यही बोला गया है कि मेडिटेशन करना है आपको, है ना, राइट मेडिटेशन, है ना, जैसे बुद्ध, अ, म-, भगवान बुद्ध ने किया, मेडिटेशन किया और उस, उनसे उस डार्कनेस के पीछे गए और डार्कनेस को उन्होंने फील किया और डार्कनेस से वो, वो अटैच हुए, तब वो, वो सारी चीज़ों को समझ पाए, है ना। तो हर philosophy में यही कहा गया है कि darkness is the source of gateway of all understanding. तो this is all about Taoism philosophy. Thank you.